नमस्कार दोस्तों, RK MAHI MATHEMATICS CLASSES में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, हम कुछ दिनों तक हम वीडियो नहीं बना पाए, इसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। लगभग 10 दिन तक मेरे घर में मेरे भाई का शादी था, तो उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। चलिए आज हम जो है मानव नेत्र तथा रंग बिरंग संसार इस चैप्टर का हम जो है objective लेकर आए हैं, जो उनचास objective जो अभी भी आई है, जो प्रत्येक साल इस चैप्टर से पूछा जाता है, उसी तरह के आपको 2025 में भी पूछा जाएगा। तो ज़्यादा देर ना करते हुए दोस्तों हम चलते हैं chapter नंबर 2 की ओर। भौतिकी जो है, फिजिक्स इसको इंग्लिश में हम लोग बोलते हैं। तो यहाँ पर देखा जाए दोस्तों, अगर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 1 की ओर। ठीक है दोस्तों, हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर 1 की ओर। क्वेश्चन नंबर 1 में दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दिया हुआ है दूरदृष्टि दोष, आंख साफ साफ देख सकता है। तो दूरदृष्टि दोष वाली जो आंखें जो है साफ साफ देख सकता है। तो आपको बता दें से आपका ए नंबर आपका सही है, दूर की वस्तुओं को। ठीक है दोस्तों, किसका वस्तुओं को? दूर की वस्तुओं को। चलिए अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं, मनुष्य की आंख जो है वस्तु का प्रतिबिंब निम्न में से किस भाग पर बनती है? मनुष्य की आंखें जो है वस्तु की प्रतिबिंब किस भाग पर बनती है? तो आपको हम बता दें रेटिना पर बनती है। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर सही होगा दोस्तों। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर, निकट दृष्टि दोष वाले मनुष्य से चश्मे में होता है। तो निकट दृष्टि दोष वाले व्यक्ति का जो चश्मा जो होता है आपको बता दें हम, ऑप्शन नंबर आपका बी है, अवतल लेंस होगा। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, एक ट्रिक है जो मात्र 2 अंक वाले अगर पूछा जाए तो 3 अंक वाले जवाब देना है, और 3 अंक वाले पूछा जाए तो 4 अंक वाले जवाब देना है। मुझे कहने का मतलब यह है सर, निकट, निकट कितने अक्षर का है? तो 3 अक्षर का, तो आपका अवतल लेंस होगा, अवतल 4 अक्षर के होगा। ठीक है, तो निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस की चश्मे का उपयोग जी किया जाता है, और दूर दृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस के प्रयोग किया जाता है, क्योंकि दो दो दूर जो है 2 अक्षर का है, आपको 3 अक्षर का आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 की ओर। क्वेश्चन नंबर 4 बहुत ही अच्छा आपको क्वेश्चन है जो आप बार बार परीक्षाओं में पूछा गया है। स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी में कितनी है? तो दोस्तों स्पष्ट देखने की न्यूनतम दूरी आपको बता दें तो 25 सेंटीमीटर है। आपका ऑप्शन नंबर बी ही राइट आंसर सही होगा। चलिए आगे देखते हैं, नेत्र के किस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो नेत्र के किस दोष को दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो 5 का आपका राइट आंसर सी नंबर होगा, यहाँ पर निकट दृष्टि दोष होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं, दीर्घ दृष्टि दोष के उपचार के लिए प्रयुक्त होता है। तो दीर्घ दृष्टि दोष के लिए 2 अक्षर दीर्घ आ रहा है ना, तो उत्तल लेंस का प्रयोग होगा। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर 6 नंबर का आपका राइट आंसर ए नंबर है, उत्तल लेंस का प्रयोग होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 में। क्वेश्चन नंबर 7 आपका क्या कह रहा है, यहाँ पर देखा जाए अबिंदुकता के उपचार के लिए प्रयुक्त है। तो अबिंदुकता के उपचार के लिए आपका प्रयुक्त कौन होगा? तो ऑप्शन नंबर आपका डी है, सिली क्या लिखा हुआ है, सिलिंडरी लेंस का उपयोग होता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं हम लोग, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति है, तो निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति आपको कौन होगा? ऑप्शन नंबर आपका डी है, समीप की वस्तुओं को अच्छी तरह से देख सकता है। समीप की वस्तुओं को अच्छी तरह से देख सकता है, तो ऑप्शन नंबर आपका डी है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर नाइन को हम लोग देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नौ में क्या कह रहा है, से विभिन्न दूरियों पर स्थित वस्तुओं का प्रतिबिंब फोकस दूरियों के लिए आंख लेंस की फोकस दूरी निम्नलिखित में किसके द्वारा परिवर्तित होता है? तो यहाँ पर नौ का आपका राइट आंसर हो जाता है दोस्तों, बी नंबर आपका राइट आंसर है, सिलियरी मांसपेशियां हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, आंख व्यवहार करता है, तो आंख व्यवहार करता है किसमें व्यवहार करता है? तो आपका ऑप्शन नंबर बी है, उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करता है आंख। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका क्या कहता है, दीर्घ दृष्टि दोष वाला व्यक्ति होता है। तो दीर्घ दृष्टि दोष वाला व्यक्ति आपको बता दे तो आपका राइट आंसर ए होगा, दूर की वस्तुओं को अच्छी तरह से देख पाता है। दीर्घ दृष्टि दोष वाले व्यक्ति जो होते हैं दूर की वस्तुओं को अच्छी तरह से देख पाते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर सही होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए क्वेश्चन नंबर बारह के हम लोग देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में क्या कहता है, समान आँख के रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है। तो समान आँख के बनने वाला प्रतिबिंब होता है, ऑप्शन नंबर सी है, यहाँ पर वास्तविक और उल्टा होता है। ठीक है, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका तेरह क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर तेरह में दिया हुआ है, नेत्र उस गुण को जो भिन्न भिन्न दूरियों पर स्थित वस्तुओं को फोकस मदद करता है कहा जाता है। तो तेरह का आपका राइट आंसर जो हो जाता है दोस्तों सी नंबर होगा, यहाँ पर समंजन क्षमता होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, मानव नेत्र में रेटिना पर बने प्रतिबिंब की सूचना मस्तिष्क को संचारित करता है। तो यहाँ पर आपका चौदह का आपका राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह में। क्वेश्चन नंबर पंद्रह क्या कहता है, सफ़ेद प्रकाश कितने रंगों में, सफ़ेद प्रकाश कितने रंगों के मेल से बना होता है? तो सफ़ेद प्रकाश आपका सात रंगों के मेल से बना होता है। ऑप्शन नंबर आपका डी राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखते हैं, सूर्य के सफ़ेद प्रकाश में वृक्षों की पत्तियां हरी नजर आती है क्योंकि, क्योंकि इसके बाद क्या होगा, किसके कारण हरी पत्ती नजर आती है? तो सोलह के आपका राइट आंसर सी हो जाएगा, हरे रंग के किरण के परावर्तन होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपको क्या बताता है, यहाँ पर प्रश्न कह रहा है प्रिज्म से गुजर कर सूर्य के प्रकाश की किरणें विभिन्न रंगों में टूट जाती है। तो विभिन्न रंगों में टूट जाती है, क्यों टूटती है, यहाँ पर ध्यान दिया जाए। सत्रह का आपका राइट आंसर आपका हो जाता है बी, प्रिज्म को <coughs> दो सतहों के किरणों के बीच होता है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। प्रकाश की किस वर्ण के लिए तरंग दैर्ध्य अधिक होता है? तो किस वर्ण के लिए तरंग दैर्ध्य अधिक होगा? अठारह का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर आपका लाल रंग का। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस भी आपका बहुत अच्छा है। चलिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस को हम लोग देख पा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या कहता है? श्वेत प्रकाश एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो जो वर्ण सबसे कम विचलित होता है तो वह कौन सा वर्ण है जो सबसे कम विचलित हो रहा है? तो बता दें ऑप्शन नंबर आपका ये होगा जो लाल रंग का है जो कम विचलित होता है। ठीक है दोस्तों, श्वेत प्रकाश का अवयवी रंग में टूटने की क्रिया को कहते हैं। श्वेत प्रकाश अवयवी रंग में टूटने की क्रिया को कहते हैं। तो बीस का आपका ऑप्शन नंबर आपका डी होगा, वर्ण विक्षेपण होगा। ठीक है ना, वर्ण विक्षेपण से ही टूटने टूटते हैं रंग। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। नेत्र में किस वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो नेत्र में किस वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है? तो इक्कीस का आपका सी नंबर राइट आंसर सही होगा, वास्तविक उल्टा और छोटा होता है। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस में। क्वेश्चन नंबर बाईस क्या कहता है? आँख अपने लेंस की फोकस दूरी को बदल कर दूर या निकट वस्तु साफ साफ देख सकता है, आँख के इस गुण को कहते हैं। आँख के इस गुण को क्या कहते हैं? बाईस का आपका राइट आंसर जो दोस्तों हो जाता है बी नंबर, समंजन क्षमता होगा। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं। आगे आपका क्या कहता है प्रश्न, विभिन्न दूरियों पर वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आँख के के फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होता है? आँख के फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होता है? तो ऑप्शन नंबर आपका सी है, किसके द्वारा होता है? सिलियरी या पक्ष्माभी पेशियों के द्वारा होता है। ठीक है दोस्तों, आगे देखते हैं। नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? तो चौबीस का आपका राइट आंसर दोस्तों ए नंबर हो जाता है, निकट दृष्टि दोष हो जाएगा। ठीक है ना, निकट दृष्टि दोष हो जाएगा। चौबीस का आपका ए नंबर राइट आंसर सही होगा। चलिए आगे हम लोग देखते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस को हम लोग देख पा रहे हैं। पच्चीस क्या कर रहा है? किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु की प्रतिबिंब रेटिना के पीछे होता है? किसी वस्तु के प्रतिबिंब अगर रेटिना के पीछे हो जाता है तो आपका ऑप्शन नंबर आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है बी नंबर, यहाँ पर दूरदृष्टि दोष में हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे देखते हैं। दूरदृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो दूरदृष्टि दोष का उपचार जो है आपका किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? तो हम बता दें दोस्तों आपको छब्बीस का आपका ए नंबर राइट आंसर है, अभिसारी से होता है। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की ओर। क्वेश्चन नंबर आपका सत्ताईस क्या कहता है? प्रिज्म से होकर गुजरने के बाद श्वेत प्रकाश से विभिन्न वर्णों में विभक्त हो जाता है, इस घटना को कहा जाता है।
तो सत्ताईस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है ऑप्शन नंबर सी है, वन विक्षेपण होगा। चलिए आगे देखते हैं, एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? तो एक प्रिज्म जो है कितने सतहों से घिरा होता है? अट्ठाईस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है, अट्ठाईस का राइट आंसर बी हो जाता है, पाँच सतहों से घिरा होता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, सफ़ेद प्रकाश एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वर्ण रंग सबसे विचलित होता है, कौन विचलित होता है? तो उनतीस का आपका राइट आंसर ए हो जाता है, लाल आंसर लाल होगा, ठीक है दोस्तों, बहुत कम विचलित होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर हम लोग तीस में चलते हैं। तीस आपका क्या कहता है, प्रकाश के किस वर्ण के लिए तरंग दैर्घ्य अधिकतम होता है? किस वर्ण के लिए तरंग दैर्घ्य अधिकतम होता है? तो तीस का आपका राइट आंसर सी नंबर होगा, लाल रंग के तरंग दैर्घ्य सबसे अधिक होता है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं, श्वेत प्रकाश की किरण जब किसी प्रिज्म से होकर गुजरती है तब वर्ण विक्षेपण का रंग सबसे अधिक विचलित होता है, वह क्या कहलाता है? इकतीस का आपका आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा, बैगनी हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आगे चलते हैं, नेत्र के किस दोष से दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है? नेत्र को दूर, दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग किया जाता है? तो बत्तीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर, आपका निकट दृष्टि दोष हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर अबिंदुकता के उपचार के लिए प्रयुक्त होता है, तो अबिंदुकता के उपचार के लिए प्रयुक्त होगा तैंतीस का आपका राइट आंसर हो जाता है दोस्तों डी नंबर, जो सिलियरी लेंस के लिए, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति होता है, निकट दृष्टि दोष वाला व्यक्ति आपको बता दें क्या होगा, चौबीस का चौंतीस का आपका ऑप्शन नंबर डी होगा, समीप की वस्तुओं अच्छी तरह से देख पाता है, समीप की वस्तुओं अच्छी तरह से देख पाता है, उसको निकट दृष्टि दोष होता है, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं हम लोग, कैमरे की, कैमरे की तरह नेत्र में प्रवेश करते प्रकाश के परिमाण को नियंत्रित करता है, तो यहाँ पर पैंतीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है। डी नंबर आइरिस हो जाता है। आगे देखते हैं, मानव नेत्र में प्रकाश किस रास्ते प्रवेश करते हैं? मानव नेत्र में प्रकाश किस रास्ते प्रवेश करते हैं? तो छत्तीस का आपका राइट आंसर सी नंबर हो जाता है, आपका हो जाएगा पुतली। आगे देखते हैं, मानव नेत्र में प्रकाश का अपवर्तन कौन करता है? मानव नेत्र में प्रकाश का अपवर्तन कौन करता है? सैंतीस का आपका ऑप्शन नंबर सी है, कॉर्निया तथा लेंस दोनों होता है। ठीक है दोस्तों, आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौंतीस की ओर। क्वेश्चन नंबर अड़तीस की ओर देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर रेटिना पर बनते प्रतिबिंब को विद्युत संकेतों में कौन बदलता है? तो अड़तीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है, अड़तीस का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, रॉड तथा कोन्स हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे हम लोग देखते हैं फिर से चलिए आगे देखते हैं हम लोग। मानव नेत्र नेत्र ने, मानव नेत्र ने लेंस की फोकस दूरी न्यूनतम होता है, यह कथन है। तो उनचालीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है। उनचालीस का आपका राइट आंसर कौन सा होगा आपको मालूम है, बी नंबर होगा आपका, असत्य होगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रकाश रंग नीला होने का कारण है, प्रकाश रंग नीला होने का कारण है। चालीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है बी नंबर, प्रकीर्णन होगा, ठीक है। उत्तल लेंस किस दृष्टि दोष को निवारण करता है? उत्तल लेंस किस दृष्टि दोष को निवारण करता है? इकतालीस का आपका ए हो जाएगा, दूरदृष्टि दोष हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। द्विफोकसी लेंस किस दृष्टि दोष का निवारण है? द्विफोकसी लेंस किस दृष्टि दोष का निवारण है? तो बयालीस का आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी नंबर हो जाएगा, दरा जरा दृष्टि दोष का, ठीक है। आगे देखते हैं हम लोग फोकस का, आगे देखते हैं प्रकाश का घटक तरंगों के टूटना कहलाता है। तो तैंतालीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर, क्या हो जाएगा? परिक्षेपण हो जाएगा, परिक्षेपण हो जाएगा, ठीक है। आगे हम लोग देखते हैं चौवालीस का, चौवालीस आपका क्या कहता है दोस्तों? प्रकाश का परीक्षण पैदा करने के लिए आवश्यकता है उसमें। तो चलिए आगे हम लोग देखते हैं चौवालीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है सी नंबर हो जाता है, विचलन भी होता है। चलिए आगे देखते हैं एक एम्पियर बराबर होता है, तो एक एम्पियर बराबर क्या होगा? दस पर पावर माइनस दस मीटर होगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर छियालीस में, क्वेश्चन नंबर छियालीस क्या कहता है? इंद्रधनुष बनने में आवश्यक है सूर्य की किरणें, किरणों के निम्नलिखित बातों, तो कौन सी होगा? छियालीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है, छियालीस का राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? डी हो जाएगा, अपवर्तन तथा पूर्ण अपवर्तन परावर्तन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे देखते हैं इंद्रधनुष का भीतरी हिस्सा किस रंग का होता है? इंद्रधनुष का भीतरी हिस्सा किस रंग का होता है? तो आपको बता दें अड़तालीस का आपका राइट आंसर दोस्तों हो जाता है बी नंबर, बैगनी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे हम लोग देखते हैं खतरे के निशान के रूप में किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो खतरे के निशान के रूप में किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो लाल रंग का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी है, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग एक से लेकर उनचास तक प्रश्नों के जवाब हम लोग सही सही देखे हैं दोस्तों। अगर अच्छा वीडियो लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, क्योंकि ऐसे वीडियो आप तक पहुंचती रहेगी। और यहाँ पर ऑल सब्जेक्ट का आपकी पढ़ाई कराई जाएगी, मैथ साइंस इंग्लिश को छोड़कर बाकी ऑल सब्जेक्ट की पढ़ाई यहाँ पर कराई जाएगी, जो आपको उत्तम सहयोग मिलेगा। आप लोग मेरे चैनल से जुड़ जाइए और बहुत अच्छा खासा इस चैनल के माध्यम से रिजल्ट आता ही है। और हम नए क्रिएटर हैं जो थोड़े ही दिनों में बहुत अच्छा खासा जो है हो चुका है। तो दोस्तों हम ज़्यादा बात ना करते हुए अपने बातों को समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत और जय बिहार।
वंदे मातरम।